नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे कवक में जनन, रिप्रोडक्शन इन fungi. मादा मातृपादप द्वारा अपने जैसे ही नए सदस्य बनाना, नई संतति बनाना जनन कहलाता है। जब कोई भी प्लांट अपने जैसे ही दूसरे प्लांट बनाता है उसको जनन कहते हैं। तो कुछ समय तक वृद्धि करने के बाद एक सर्टेन मैच्योरिटी जब आ जाती है प्लांट में, किसी भी थैलस में, और बहुत सारा रिजर्व फूड मटेरियल इकट्ठा हो जाता है, तो उस समय वो जनन शुरू करता है। तो जनन में दूसरे पौधे पेरेंट जैसे ही बनते हैं। fungi में जनन तीन प्रकार का होता है, कायिक जनन, अलैंगिक जनन तथा लैंगिक जनन। कुछ वैज्ञानिक जो कायिक जनन और अलैंगिक जनन को लैंगिक जनन में ही डिवाइड करते हैं, यानी सभी प्रकार के जनन को अलैंगिक जनन तथा लैंगिक जनन में विभेदित करते हैं। जैसे जिन उसमें लैंगिक जनन तथा कायिक जनन दोनों में ही न्यूक्लियाई का फ्यूज़न नहीं होता, कोई केंद्रकों का फ्यूज़न या जनन अंगों का फ्यूज़न या जनन कोशिकाओं का फ्यूज़न नहीं होता, किसी भी प्रकार का फ्यूज़न नहीं होता, उनको हम अलैंगिक जनन के अंतर्गत रखते हैं और कायिक जनन के अंतर्गत भी रखते हैं। तो कुछ वैज्ञानिक इस तरह से वर्गीकृत करते हैं कायिक जनन की जो विधियां हैं, जैसे खंडीकरण यानी फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन में कोई भी जो माइसीलियम है, जो कवक तंतु है, वो टुकड़ों में टूट जाता है किसी भी वजह से, कोई एक्सीडेंट की वजह से, मैकेनिकल इंजरी इंजरी की वजह से अगर टूट जाता है तो वो खंड जो है वो पूरा नया थैलस बना लेता है, नया माइसीलियम बना लेता है। तो इस तरह से दो थैलस बन जाते हैं। तो ये खंडीकरण का तरीका जो है वो बहुत ही कॉमन है सभी तरह की fungi के अंदर, और इससे एक से दो संतति बन जाती हैं। दूसरा तरीका है मुकुलन का। मुकुलन का जो तरीका है वो सामान्यतया से जो एक कोशिकीय कवक हैं उनमें पाया जाता है, जैसे यीस्ट में। और इसका भी हम चित्र देखेंगे, आगे बताएंगे अभी। एक बार हम एक बार हम जल्दी से सारे तरीके, कौन-कौन से तरीके हैं उनको लिखते हैं, पढ़ते हैं। तो कायिक जनन के तरीके हैं खंडीकरण, मुकुलन या बडिंग। तीसरा तरीका है विखंडन या फिशन, ये भी यूनिसेलुलर में होता है। और ओइडिया, जो छोटे-छोटे खंड बनते हैं इसमें भी शीर्ष के ऊपर, और क्लेमाइडोबीजाणु, ये थोड़ी मोटी भित्ति के बीजाणु होते हैं जो शीर्ष पे नहीं बनते, शीर्ष पे भी बनते हैं और बीच में भी बन सकते हैं, जबकि ओइडिया हैं जो खाली जो हाइफल टिप होती है, टिप के ऊपर ही बनते हैं। अलैंगिक जनन, अलैंगिक जनन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ये चल बीजाणु के द्वारा हो सकता है, अचल बीजाणुओं के द्वारा हो सकता है या कोनिडियो बीजाणु के द्वारा होता है। तो चल बीजाणु और अचल बीजाणु ये तो लोअर fungi में पाए जाते हैं जो बीजाणुधानी के अंदर बनते हैं, और कोनिडियो बीजाणु हैं जो हाइफा के बाहर बनते हैं, जो अंदर कोई बीजाणुधानी के अंदर बंद नहीं होते। तो ये <clears throat> कवक में जनन को जो कुछ माइकोलॉजिस्ट दो भागों में बांटते हैं, अलैंगिक तथा लैंगिक जनन। तो अलैंगिक में ये सारे एक साथ इंक्लूड करते हैं, खंडीकरण, मुकुलन, विखंडन, ओइडिया, चल बीजाणु, अचल बीजाणु, क्लेमाइडो बीजाणु, कोनिडिया, पिक्नोस्पोर। पिक्नोस्पोर एक तरह के कोनिडिया ही हैं, लेकिन वो कोनिडिया जो एक फ्लास्क के अंदर बंद संरचना में बनते हैं उनको पिकनियो, उन संरचना को पिकनीडिया कहते हैं और उन संरचना में बनने वाले कोनिडिया को पिक्नोस्पोर भी कहते हैं या पिकनीडियोस्पोर कहते हैं। और विशेष प्रकार के बीजाणु और होते हैं, एस्को बीजाणु तथा बेसिडियो बीजाणु। ये भी एसेक्सुअल स्पोर हैं, लेकिन ये विशेष इस तरह से हैं क्योंकि इनमें लैंगिक जनन के बाद ही ये बनते हैं, तो लैंगिक जनन के बिना ये नहीं बनते हैं। तो ये विशेष बीजाणु हो गए। तो एक तरह से एस्को बीजाणु जो हैं वो एक विशेष प्रकार की स्पोरेंजिया जिसको एस्कस कहते हैं उसके अंदर बनते हैं और ये मियोसिस के बाद बनते हैं, लैंगिक जनन के बाद बनते हैं। और ऐसे ही बेसिडियो बीजाणु हैं, ये विशेष प्रकार की जो स्पोरेंजिया हैं बीजाणुधानी जिनको बेसिडियम कहते हैं उसके ऊपर बनते हैं, जिनको बेसिडियम कहते हैं, बेसिडियम के ऊपर बनते हैं, ये भी मियोसिस के बाद बनते हैं। तो ये एस्कोमाइसिटीज़ में एस्को बीजाणु पाए जाते हैं और बेसिडियोमाइसिटीज़ में बेसिडियो बीजाणु पा-, पाए जाते हैं। ये विशेष प्रकार के एसेक्सुअल बीजाणु हैं जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद बनते हैं। तो कई किताबों में इनको एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में की लिस्ट में शामिल नहीं किया है क्योंकि यहाँ इनके लिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ज़रूरी है, बाद में ये बनते हैं। और तो ज़्यादातर जो किताबों में अलैंगिक जनन में चल बीजाणु, अचल बीजाणु, कोनिडियो बीजाणु तथा कुछ में साथ में ये जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के जो तरीके हैं, क्लेमाइडो बीजाणु, ओइडिया, विखंडन, इन सबको भी अलैंगिक जनन में शामिल किया है।
ये चित्र में दिखा रखा है बडिंग। तो ऊपर वाला जो चित्र है उसमें यीस्ट के अंदर बडिंग है, यूनिसेलुलर है ये। तो एक सेल वॉल है इसके चारों तरफ, कोशिका के चारों तरफ, तो वहाँ एक जगह पर सेल वॉल वो पतली हो जाती है, तो वहाँ से एक आउटग्रोथ निकलती है और एक न्यूक्लियस का विभाजन होता है। एक न्यूक्लियस पुत्री जो डॉटर न्यूक्लियस है वो उसमें चला जाता है, उस अतिवृद्धि के अंदर, उभार के अंदर, और फिर वहाँ संकुचन होता है और वो मातृ पौधे से अलग हो जाती है ये अतिवृद्धि, और इस प्रकार से दो कोशिकाएं बन जाती हैं। कई बार ये मातृ को पौधे से अलग नहीं होती और उसके साथ ही मातृ जो डॉटर सेल है उसमें दोबारा से एक बड निकल जाती है, तो कई बार बड की चेन भी बन जाती है। ये नीचे जो चित्र दिखा रखा है इसमें है फिशन, तो ये भी यूनिसेलुलर fungi के अंदर होता है। इसमें संकुचन के द्वारा दो कोशिकाएं बन जाती हैं, जैसे बैक्टीरिया में भी इस तरह से होता है, फिशन के द्वारा जनन, एक मात्र कोशिका से ये दो कोशिकाएं बन गई हैं। ये ओइडिया का है। ओइडिया के अंदर जैसे जो फंगस का जो किनारा है, माइसीलियम का किनारा, वहाँ पर कुछ विशेष प्रकार के ये स्पोर बनने लग जाते हैं, इनको ओइडिया कहते हैं। कई बार ये पूरा माइसीलियम ही इस तरह के छोटे-छोटे टुकड़ों में आगे तक टूटता चला जाता है, स्पोर में बनता चला जाता है। उनको आर्थ्रोस्पोर भी कहते हैं। आर्थ्रोस्पोर या ओइडिया एक ही चीज़ है जिसमें पतली भित्ति वाले ये स्पोर होते हैं और ज़्यादा समय तक ये जीवित नहीं रह सकते, तुरंत ही इनको अंकुरण अगर नहीं हुआ तो ये मर जाते हैं। जबकि दूसरा तरीका है क्लेमाइडोस्पोर, इसमें भी एक कोशिका जो है वो बड़ी होती है, मोटी भित्ति वाली हो जाती है और बहुत सारा रिजर्व फूड मटेरियल इकट्ठा होता है उसमें। तो ये विपरीत परिस्थितियों में बनते हैं और पूरी विपरीत परिस्थितियों को झेल सकते हैं। तो इस तरह से पूरा माइसीलियम भी कई बार क्लेमाइडोस्पोर के अंदर तब्दील हो जाता है। और जब नया मौसम आता है, अनुकूल परिस्थितियाँ आती हैं, तब ये अंकुरित होते हैं और <clears throat> नया माइसीलियम बना लेते हैं। तो इस तरह से ये क्लेमाइडो बीजाणु बनते हैं जो कि मोटी भित्ति वाले होते हैं, जबकि ओइडिया हैं ये पतली भित्ति वाले हैं और केवल माइसीलियम के शीर्ष पर ही बनते हैं। जबकि क्लेमाइडोस्पोर कहीं भी बीच में भी, मध्य की किसी कोशिका में भी बन सकते हैं और किनारे की जो टर्मिनल सेल है उसमें भी बन सकते हैं और कई बार सारी कोशिकाओं में लगातार भी बन सकते हैं।
दूसरा तरीका है अलैंगिक जनन का। ये जो तरीके हैं ये सब वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के अंतर्गत भी रखते हैं कई वैज्ञानिक, जबकि ये जो अलैंगिक जनन के अंदर आते हैं बीजाणुधानी के अंदर बीजाणु बन रहे हैं। तो जैसे ये जाइगोमाइसिटीज़ में बनते हैं, म्यूकर में, राइजोपस में, तो बहुत सारे जो साइटोप्लाज्म है वो खंडों में परिवर्तित हो जाता है और एक एक खंड है वो एक स्पोर बन जाता है। तो ये नॉन मोटाइल स्पोर हैं, अचल बीजाणु, या कुछ में चल बीजाणु भी बनते हैं, जैसे सिनकाइट्रियम में <clears throat> चल बीजाणु बनते हैं, उसमें जूस्पोर्स होते हैं, जूस्पोर उनको जूस्पोर कहते हैं इंग्लिश में, हिंदी में चल बीजाणु। <clears throat> और चल बीजाणु धानी में चल बीजाणु बनेंगे और अचल बीजाणु धानी में अचल बीजाणु बनते हैं। इसके अलावा ये ये जो तरीका है चल बीजाणुधानी या अचल बीजाणुधानी, ये फाइकोमाइसिटीज़ में या जाइगोमाइसिटीज़ जो लोअर fungi हैं या जिनको फाइकोमाइसिटीज़ भी कहते हैं उनके अंदर बनते हैं। जबकि कोनिडिया कोनिडिया जो हायर fungi हैं उसमें मिलते हैं, यानी एस्कोमाइसिटीज़, बेसिडियोमाइसिटीज़ तथा ड्यूटेरोमाइसिटीज़ में कोनिडिया के द्वारा जनन होता है। बहुत अधिक कॉमन है। बाकी सारे ये तरीके भी होते हैं, यानी ओइडिया भी होता है, मकोलन तो सिर्फ यूनिसेलुलर में ही होता है, और क्लेमाइडोस्पोर भी बनते हैं। ये सब जो फिलामेंटस माइसीलियल fungi हैं उनमें बनते हैं। तो कोनिडिया एक जैसे हॉरिजॉन्टल माइसीलियम है, किसी सबस्ट्रेट के ऊपर वो है फैला हुआ, तो उसमें से कुछ इरेक्ट ऊर्ध्व जो माइसीलियम निकल जाते हैं उनको कोनिडियोफोर कहते हैं। उनके ऊपर एक एक कोशिका के ये बीजाणु बनते हैं जिनको कोनिडिया कहते हैं। तो ये कोनिडिया कई बार सिंगल एक कोनिडिया फोर के ऊपर, और ये बहुत जल्दी जल्दी बनते हैं, तो कई बार इनकी चेन भी बन जाती है, इतनी शीघ्रता से बनते हैं ये। और कुछ में कुछ विशेष तरह की स्ट्रक्चर होती है, जैसे वेसिकल स्ट्रक्चर है ये एस्परजिलस में, उसमें बनते हैं, या पेनिसिलियम में है ब्रश जैसी संरचना बन रही है। ये अलग-अलग तरह के होते हैं कोनिडिया और कोनिडियोफोर्स, और अलग-अलग रंगों के भी होते हैं, काले, पीले, भूरे, हरे, ऐसे विभिन्न रंगों के होते हैं। तो माइसीलियम ज़्यादातर सारे fungi के सफ़ेद रंग के होते हैं, कलरलेस होते हैं, या और जो इसलिए उनका पहचान नहीं होती है कि वो कौन सी फंगस है। और पहचान उनकी कोनिडियो फोर बनते हैं या स्पोरेंजिया बनती है, तब पहचान में आता है कि जीनस की जो पहचान है वो उसी से होती है कि उसमें किस प्रकार की स्पोरेंजिया की स्ट्रक्चर बन रही है, किस तरह की संरचना है, स्पोरेंजिया है या जूस्पोरेंजिया है या कोनिडिया है, तो कोनिडिया कोनिडियोफोर किस तरह का है, कोनिडिया के रंग कैसे हैं, अलग-अलग रंगों के, उनसे अलग-अलग फंगस को हम पहचान सकते हैं। तो कोनिडिया के द्वारा जनन बहुत ही अधिक कॉमन है, ये सभी ग्रुप में मिलता है, एस्कोमाइसिटीज़, बेसिडियोमाइसिटीज़ और ड्यूटेरोमाइसिटीज़ में। इसके बाद कवक में जनन की बात आती है, लैंगिक जनन। <clears throat> लैंगिक जनन जो ड्यूटेरोमाइसिटीज़ को छोड़कर बाकी सभी ग्रुप में पाया जाता है। ड्यूटेरोमाइसिटीज़ में केवल अलैंगिक जनन मिलता है। तो अलैंगिक जनन जहाँ मिलता है उसको हम इम्परफेक्ट स्टेज कहते हैं और लैंगिक जनन जो है परफेक्ट स्टेज कहलाती है। तो लैंगिक जनन तीन चरणों में पूरा होता है, प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी तथा मियोसिस। कोशिका द्रव्य का फ्यूज़न होता है जिसमें दो न्यूक्लियाई पास-पास आते हैं, उसके बाद केंद्रक का फ्यूज़न होता है, केंद्रक लयन, और उसके बाद केंद्रक में जो दो फ्यूज़न फ्यूजिंग जो न्यूक्लियाई हैं, जो डिप्लॉइड न्यूक्लियस बना है, उसमें मियोसिस, अर्धसूत्रण। लेकिन fungi में ये अलग-अलग जगह पर होते हैं, अलग-अलग स्थान पे होते हैं और अलग-अलग समय पर होते हैं। <clears throat> जैसे कोशिका द्रव्य लयन है, प्लाज्मोगेमी होने के बाद जो दो न्यूक्लियाई पास-पास आए हैं वो तुरंत ही फ्यूज़ नहीं होते हैं। कई ग्रुप्स में ऐसा है, जैसे फाइकोमाइसिटीज़ में तो तुरंत ही फ्यूज़ हो जाते हैं और तुरंत ही मियोसिस हो जाता है, तीनों स्टेप एक साथ हो जाते हैं। लेकिन जो एस्कोमाइसिटीज़ और बेसिडियोमाइसिटीज़ हैं उनमें प्लाज्मोगेमी के काफ़ी समय बाद कैरियोगेमी होती है और कैरियोगेमी के तुरंत बाद मियोसिस हो जाती है। <clears throat> तो लैंगिक जनन के जो प्रकार हैं वो तीन प्रकार के हो सकते हैं, आइसोगेमी, एनाइसोगेमी तथा ऊगेमी। जब अगर जिनमें फ्लैजेला बनते हैं, क्योंकि सारी जो fungi है उसमें फ्लैजेला नहीं पाए जाते, तो एक जैसे जो फ्लैजेला वाले जो गैमीट्स हैं और फ्लैजेला वाले गैमीट हैं या जिनमें फ्लैजेला नहीं भी हैं, एमीबॉइड गैमीट हैं, वो भी अगर समान आकार के हैं, समान साइज़ के, समान आकृति के हैं, उनमें अगर फ्यूज़न होता है तो आइसोगेमी कहलाती है। और अगर फ्यूज़न होने वाले जो गैमीट्स हैं वो असमान आकार के हैं, असमान आकृति के हैं तो उनको एनाइसोगेमी कहते हैं इस तरह के लैंगिक जनन को। और ऐसा लैंगिक जनन जिसमें जो फ्यूज़न करने वाले गैमीट हैं उसमें एक नॉन मोटाइल है जिसको एग या फीमेल गैमीट कहते हैं, और दूसरा गैमीट है वो मोटाइल या नॉन मोटाइल हो सकता है। उस तरह के गैमीट को जिसमें एक गैमीट कम से कम नॉन मोटाइल होता है तथा साइज़ में बड़ा होता है, उसको एग कहते हैं। वो काफ़ी बड़ा होता है दूसरे मेल गैमीट की तुलना में। उस तरह के फ्यूज़न को विषम युग्मन कहते हैं, ऊगैमी कहते हैं। तो लैंगिक जनन इस तरह से तीन प्रकार के होते हैं। इसके अलावा अभी हमने जैसे बात करी कि fungi में जो प्लाज्मोगेमी हो जाती है और प्लाज्मोगेमी के बाद कैरियोगेमी नहीं होती है, तो प्लाज्मोगेमी के यहाँ कई तरीके हैं, उसको हम लैंगिक जनन की विधियाँ कहते हैं, मेथड्स ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो ये पांच प्रकार के हो सकते हैं: चल युग्मकी मैथुन, प्लेनोगेमेटिक कॉपुलेशन, युग्मक धानीय मैथुन यानी गैमेटेंजियल कॉपुलेशन, युग्मक धानीय संपर्क यानी गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट, अचल पुमाणु युग्मन स्पर्मेटाइजेशन तथा पांचवा है कायिक युग्मन यानी सोमैटोगैमी। ये इसका चित्र बताया है। इससे पहले जो हमने पढ़ा चल युग्मकी मैथुन का। <clears throat> सबसे पहला नंबर चल युग्मकी मैथुन, इसमें दो गैमीट हैं, ये आइसो गैमीट हैं, एक जैसे आकार के, इनमें फ्यूज़न हो रहा है। यहाँ ये एनाइसोगैमीट हैं, जो एक बड़ा गैमीट है और दूसरा छोटा गैमीट है, एनाइसोगेमस रिप्रोडक्शन। और ये तीसरा प्रकार का है ऊगेमस, जिसमें एक गैमीट बहुत बड़ा है और दूसरा और फी नॉन मोटाइल है तथा दूसरा मोटाइल या इसमें नॉन मोटाइल भी होता है। ये ऊगेमस प्रकार का रिप्रोडक्शन कहलाता है। अब ये गैमेटेंजियल कॉपुलेशन, <clears throat> इसमें जो ये गैमेटेंजिया हैं, जैसे जाइगोमाइसिटीज़ में इस तरह का रिप्रोडक्शन मिलता है, तो दो गैमेटेंजिया पास पास आती हैं और वो दो पूरी गैमेटेंजिया फ्यूज़ हो जाती हैं। <clears throat> तो इस तरह से जाइगोस्पोर का निर्माण होता है, इसको कहते हैं गैमेटेंजियल कॉपुलेशन। ये जाइगोमाइसिटीज़ में होता है। <clears throat> ये प्लस और माइनस दो अलग अलग स्ट्रेन के ये फंगस माइसीलियम होते हैं, ये पास पास आते हैं और ये फूल जाते हैं मोटे, इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस आते हैं, बहुत सारा साइटोप्लाज्म हो जाता है, फिर इनके में ये अलग हो जाता है, सेप्टा बन जाता है और गैमिटेंजियम कहलाता है। ये आगे के जो सिरे सेप्टा बनने के बाद गैमिटेंजियम बन गया और फिर इन दोनों गैमिटेंजियम में फ्यूज़न हो गया, बीच की दीवार इनकी घुल गई और एक जाइगोस्पोर बन जाता है। ये कहलाता है गैमिटेंजियल कॉपुलेशन। दूसरा तरीका है गैमिटेंजियल कॉन्टैक्ट। तो इसमें दो गैमिटेंजिया होती हैं, फीमेल गैमिटेंजिया ऊगोनियम तथा मेल गैमिटेंजिया एंथेरिडियम कहलाती है। तो एंथेरिडियम से एक मेल गैमीट या अधिक भी मेल गैमीट हैं वो ऊगोनियम के अंदर आते हैं। डिपेंड करता है कि ऊगोनियम में कितने न्यूक्लियस हैं। अगर ज़्यादा न्यूक्लियस हैं तो बहुत सारे न्यूक्लियस आ जाते हैं और हर एक न्यूक्लियस से ऊगोनियम से एक एक न्यूक्लियस का फ्यूज़न होता है। <clears throat> तो इस प्रकार से जो गैमिटेंजिया कांटेक्ट में आती हैं और मेल गैमिटेंजियम जो है एंथेरिडियम, उससे न्यूक्लियस फीमेल गैमिटेंजियम के अंदर प्रवेश करता है। तो यहाँ पूरी गैमिटेंजिया का फ्यूज़न नहीं होता, बल्कि एक ट्यूब बनती है, फर्टिलाइजेशन ट्यूब, उसके द्वारा गैमी जो न्यूक्लियस है वो फीमेल गैमिटेंजियम के अंदर आता है। इसको कहते हैं गैमिटेंजियल कॉन्टैक्ट मेथड। तो इस तरह से ये दो प्लाज्मा पास पास आते हैं, दो न्यूक्लियस पास पास आते हैं, दो प्लाज्मा का फ्यूज़न है, दो न्यूक्लियस का पास आना। इसके अलावा एक तरीका है स्पर्मेटाइजेशन। स्पर्मेटाइजेशन <clears throat> में यहाँ पे सेक्स ऑर्गन्स नहीं बनते, तो जैसे जैसे हम हायर fungi में जाते हैं तो वहाँ पर सेक्स ऑर्गन्स का निर्माण नहीं होता है और <clears throat> simplification होता जाता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। तो यहाँ पर जैसे एक माइसीलियम है, उस माइसीलियम के ऊपर ही एक फीम माइसीलियम तो फीमेल का तरह से काम करेगी, रिसेप्टिव हाइफे की तरह काम करेगा, और जो मेल न्यूक्लियस है, मेल जो गैमीट है वो स्पर्मेशियम कहलाता है, यानी ये नॉन मोटाइल है, नॉन मोटाइल को स्पर्मेशियम कहते हैं, उनका फ्यूज़न हो जाता है। और या एस्कोगोनियम है, एस्कोमाइसिटीज़ में इस तरह से होता है। एस्कोगोनियम फीमेल तो स्ट्रक्चर बन रही है और उसमें एक ट्राइकोगाइन है, फिलामेंट जैसी स्ट्रक्चर है, और उसमें स्पर्मेशियम आके चिपकता है और वहाँ से भित्ति घुलती है और फीमेल जो न्यूक्लियस है उसके पास आ जाता है स्पर्मेशियम। <clears throat> तो इस तरह से ये जो तरीका है स्पर्मेशियम, जिसमें जो मेल गैमीट है वो नॉन मोटाइल होता है। <clears throat> और और भी सिंपल तरीका है, <clears throat> यहाँ गैमीटेंजियम नहीं बन रही है, मेल गैमीटेंजियम और <clears throat> या फीमेल गैमीटेंजियम भी नहीं बनती है। सबसे आखिरी लास्ट तरीका है सोमेटोगेमी, जो सबसे सिंपल है और सबसे ज़्यादा एडवांस जो fungi है उनमें मिलता है। वहाँ फीमेल और मेल दोनों ही स्ट्रक्चर नहीं बनती हैं, गैमीटेंजिया नहीं बनते हैं और न ही गैमीट्स बनते हैं। तो यहाँ कम से कम एक गैमीट बन रहा था, स्पर्मेशियम बन रहा था, या कभी-कभी गैमीटेंजिया फीमेल भी बन रही है स्पर्मेटाइजेशन में, जबकि सोमेटोगेमी में गैमीटेंजिया तो बनते ही नहीं है, गैमीट्स भी नहीं बनते हैं। और दो जो सोमेटिक सेल हैं, सोमेटिक हाइफा हैं, उनका ही फ्यूज़न हो जाता है और इस तरह से दो न्यूक्लियस पास-पास आ जाते हैं। इस तरह के फ्यूज़न को कहते हैं सोमेटोगेमी। ये जो एडवांस fungi हैं बेसिडियोमाइसिटीज, उसमें पाया जाता है, जैसे पेजाइजा, अस्टिलेगो आदि। Thank you.